Hello everyone, welcome you all to Parcham classes. I am Janvi and I take burning issue section. हमारी क्लासेस वीकली ट्यूसडे और फ्राइडे को शेड्यूल रहती हैं। प्रीवियस क्लासेस को देखने के लिए आप हमारे चैनल पे बनी हुई burning issue की प्लेलिस्ट पे जा सकते हो। सी, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Israel-Hamas war. देखिए यहाँ पे अभी तक का सबसे बड़ा हमला जो है hamas द्वारा किया गया है israel पे। सेवेंथ अक्टूबर को यहाँ पे 5000 रॉकेट्स को जो है gaza strip से छोड़ा गया है israel के टेरिटोरियल बाउंड्रीज के अंदर। अगर आप देखोगे तो उस समय वहाँ पे एक म्यूजिक फेस्टिवल चल रहा था जब फॉर the first time यहाँ पे hamas ने अटैक किया israel के ऊपर और एट that particular time वहाँ पे तुरंत अगर हम देखें तो 260 लोगों की वहां पे मौत हुई। पहले इनिशियल फेज की हम बात कर रहे हैं, फर्स्ट अटैक की बात कर रहे हैं। और उसके बाद इस रॉकेट लॉन्च के बाद यहाँ पर जो hamas के फाइटर्स हैं ऑन ग्राउंड अपनी बाइक्स और कार्स के थ्रू israel की टेरिटरी के अंदर इन्वेड कर देते हैं और वहां से काफी सारे सिविलियंस को हॉस्टेज कैप्चर करके ले जाते हैं। सी देखिए, जब भी कोई टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है इस तरीके के ऑपरेशंस को करती है, इस तरीके के अटैक करती है किसी सॉवरेन कंट्री के ऊपर, तो अक्सर वो हॉस्टेजेस को कैप्चर करते हैं ताकि आगे चल के इन केस अगर वॉर में इनका जो, अगर आप कह लो hamas अगर लोअर ग्राउंड पे जाता है तो उनको israel से बचने के लिए ये उन हॉस्टेजेस का यूज करेंगे। तो कुछ इस तरीके की चीजें देखने को मिल रही हैं। अभी प्रेजेंटली जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ उस वक्त तक यहाँ पे israel और gaza दोनों अगर हम मिलाएं तो दोनों के सिविलियंस ऑलमोस्ट यहाँ पे, अ, 1500 तक लोग जो है उनकी डेथ हो चुकी है और सबसे ज़्यादा कैजुअलिटी जो है वो israel सिविलियंस को देखने को मिली। आपको मैं बता दूं कि यूके के फॉरेन डिफेंस मिनिस्टर अभी israel में हैं, वहां का दौरा करने गए हैं और ये बात सुनते ही hamas ने जो अपने अटैक्स हैं वो और तेज कर दिए हैं। इवन कहा यह जा रहा है कि यूएस के भी कुछ ऑफिशियल्स israel जाएंगे in order to, uh, give support to Israel. और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए कि जो पूरा का पूरा आपका ईरान, इराक और जो मिडिल ईस्ट कंट्री है वो इस पूरे के पूरे सिचुएशन पे क्या स्टैंड ले रही है, हम इस वीडियो में वही बात करने वाले हैं। सी देखिए यहाँ पे ये पूरा का पूरा जो टॉपिक है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, तो इस वजह से हम यहाँ पे शुरू से इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि israel की जो ओरिजिन है वो कैसे हुई और यहाँ पे जब प्रॉपर फ़लस्तीन स्टेट था जो कि ओटोमन एम्पायर के अंदर था, उसके बाद किस तरीके से आगे कंडीशंस बढ़ी जो आज की डेट में हम देख रहे हैं कि ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स और ऐसी वॉर को जो है अंजाम दे रही हैं। सबसे पहले देखिए हम डिस्कस कर लेते हैं लास्ट सेशन में पूछा गया क्वेश्चन। मैंने पूछा था ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कुवैत सिटी, कुवैत के अंदर है।
सी देखिए, पीडीएफ बहुत बच्चों को बार-बार कंफ्यूजन हो रही है कि लेक्चर की पीडीएफ कहाँ से अवेल करें। वेबसाइट है हमारी parcham classes डॉट इन, आप वहाँ पे जाओगे और वहाँ से आपको जितने भी लेक्चर्स हैं उनकी पीडीएफ मिल जाएंगी। सबसे पहले जो है टॉपिक शुरू करने से पहले आप ये देखो कि जो पैलेस्टीन का ओरिजिनल मैप है वो क्या था और कैसे कैसे धीरे धीरे आगे चलते हुए जो पैलेस्टीन का रीजन है वो कॉन्ट्रैक्ट होता जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो 1946 में ये पूरा का पूरा स्टेट जो है वो पैलेस्टीन था। यहाँ पर जो ज्यूज थे वो माइनॉरिटी में थे और पैलेस्टीनियन जो थी, जो कि मुस्लिम कम्युनिटी है, वो यहाँ पे मेजॉरिटी में थी। लेकिन धीरे धीरे हम देखेंगे जब यूएन का 1947 में प्लान आता है इन कंट्री, ये पूरा का पूरा जो रीजन है उन्हें टू नेशंस में डिवाइड करने का, एक पैलेस्टीन और दूसरा israel. तो कुछ इस तरीके का जो है यहाँ पे आप देखोगे डिवीजन देखने को मिलता है। धीरे धीरे क्या होता है आप देख ही रहे हो इस मैप में कि यहाँ पे जो पैलेस्टीन का रीजन है, जो एरिया है, वो कॉन्ट्रैक्ट होता हुआ दिख रहा है। तो हम कैसे ये पैलेस्टीन जो है इस लेवल पर पहुंचा, यहाँ पे इतना ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, हम इसकी पूरी जर्नी जो है वो डिस्कवर करेंगे इसमें। सबसे पहले देखिए, ये समझिए कि इस पूरे के पूरे कॉन्फ्लिक्ट के अंदर जो है कौन-कौन इन्वॉल्व है। पहली पार्टी है आपकी israel नेशन, दूसरी है अरब्स और तीसरे हैं hamas. देखिए सबसे पहले हम israel का अरब नेशन के साथ कॉन्फ्लिक्ट समझेंगे और फिर हम समझेंगे कि कैसे hamas की ओरिजिन हुई, क्योंकि ये आपस में इंटीग्रेटेड है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए वर्ल्ड वॉर वन जब खत्म हुआ उसके बाद ओटोमन एम्पायर की डिक्लाइन के बाद ये जो पूरा का पूरा पैलेस्टीन का रीजन था ये ब्रिटिश एम्पायर के कंट्रोल में आ गया। ये पूरा का पूरा आप रीजन देख सकते हो, ये रीजन ब्रिटिश मैंडेट के अंदर था। ऊपर सीरिया और लेबनान वाला जो रीजन था वो फ्रेंच के अंदर था। तो यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने ये डिसाइड किया कि नाइनटीन ट्वेंटीज और नाइनटीन फोर्टीज के समय, जबकि पूरे आप कह लो जर्मनी के अंदर और आसपास की रीजन्स में ज्यूज होलोकॉस्ट बहुत ही बढ़ रहा था, तब यहाँ पे ये कुछ देखने को मिला कि ये जो ज्यूज हैं ये माइग्रेट कर रहे हैं पैलेस्टीन की तरफ और धीरे-धीरे वहां पर उनकी जनसंख्या जो है वो बढ़ने लगी। अब देखिए क्यों ज्यूज जो है वो पैलेस्टीन की तरफ माइग्रेट कर रहे थे। यहाँ पे समझिए कि ये जो पूरा का पूरा पैलेस्टीन है ये सिर्फ यहाँ पे पैलेस्टीनियन मुस्लिम कम्युनिटी का नहीं है। यहाँ पर आप देखोगे तो ज्यूज भी जो है एंसेस्ट्रियल यहाँ पे आपकी कह लो बॉन्डिंग एक इनकी रहती है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जो यहाँ का पूरा पैलेस्टीन का एरिया है वो Abrahamic रिलीजन, Abrahamic रिलीजन कौन-कौन से होते हैं, एक आपका ज्यूज होता है, इस्लाम होता है और क्रिश्चियनिटी होता है। इन तीनों धर्मों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। तो जो ज्यूज हैं वो अपना एंसेस्ट्रियल जो बैकग्राउंड है वो पैलेस्टीन से ही क्लेम करते हैं।
उनका ये कहना है कि यहाँ पर देखिए एक Temple Mount है जो कि इजरायलीज की, जो कि ज्यूज की बहुत ही आप कह लो होली प्लेस है। तो यहाँ पर देखिए बार-बार जो ज्यूज का ये कहना है कि इसी बेसिस पर जो है कहा जा सकता है, क्योंकि हमारी जो ओरिजिन है वो इसी होमलैंड से हम, हमने, हमने जन्म लिया है, तो इस कारण से जो ये पूरा का पूरा israel का रीजन है वो ज्यूज का होता है। अब यहाँ पर देखिए कि ये अल-अक्सा कॉम्प्लेक्स और, अ, Temple Mount का क्या कॉन्फ्लिक्ट है। यहाँ पे आप ये पूरा का पूरा कंपाउंड देख सकते हो, ये है आपका अल-अक्सा कंपाउंड। इसमें जो है ये Dome of Rock है, ये है आपकी अल-अक्सा, अ, मॉस्क, मस्जिद जिसे कहते हैं, और ये है वेस्टर्न वॉल। तो आप देखोगे कि ये वेस्टर्न वॉल जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अ, इजरायलीज, अ, या फिर ज्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहीं पे और यहाँ पे जो ज्यूज हैं उनका यहीं तक आना जो है परमिटेड है, इसके आगे ये नहीं जा सकते हैं। और कई बार यानी कि दो साल पहले की अभी आप घटना देखोगे तो इस पूरे के पूरे एरिया में काफ़ी सारे सिविलियंस कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर ये कहना है कि ये जो, ये जो आपकी अलग, अल-अक्सा मस्जिद है और साथ ही साथ ये आपका Dome of Rock है, ये मुस्लिम कम्युनिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि जो प्रॉफिट मोहम्मद थे वो इसी जगह से हेवन को गए थे, और मक्का और मदीना के बाद तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट जो प्लेस है फॉर मुस्लिम कम्युनिटी वो है आपकी ये अल-अक्सा मस्जिद और Dome of Rock. लेकिन साथ ही साथ ये सेम प्लेस जो है ज्यूश के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला कॉन्फ्लिक्ट तो आपको ये देखने को मिलेगा। अल-अक्सा कंपाउंड कहाँ पर है, आप यहाँ पर मैप देखो, वेस्ट बैंक के अंदर जो है जेरूसलम की सिटी पड़ती है, उसके अंदर ये पड़ता है। अब Jerusalem one of the oldest city है पूरे वर्ल्ड की, और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रिलीजियस और एथनिक कॉन्फ्लिक्ट जो है वो इसी प्लेस से ओरिजिन लेता है। उसके बाद देखिए एक ये एथनिक और रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट तो था ही, लेकिन हिटलर द्वारा नाजीज का लगातार होलोकॉस्ट किए जाने के बाद और जब वर्ल्ड वॉर खत्म होती है तब जो ब्रिटिश है, जो ब्रिटेन है, वो ये कहता है कि सी हमें जूश के लिए एक अलग नेशन बनाने की आवश्यकता है, और 1947 में यहाँ पर जो पूरा का पूरा पैलेस्टीन स्टेट है उसे दो भागों में बांट दिया जाता है, पहला israel और दूसरा होता है पैलेस्टीन। यहाँ पे इस प्लान को israel तो एक्सेप्ट कर लेती है, जूश लीडर तो एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन जो अरब लीडर्स हैं वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, और यहीं से शुरू होती है अरब और israel के बीच में कॉन्फ्लिक्ट। फोर्टीन्थ ऑफ मई 1948 को ब्रिटिश फाइनली जो है israel से अपनी आर्मीज को वापस ले लेती है और एक israel का इंडिपेंडेंट और सॉवरेन स्टेट जो है इस्टेब्लिश किया जाता है। लेकिन उसके जस्ट दूसरे ही दिन आप देखोगे, क्योंकि अरब नेशंस इस प्लान के पूरे ही पूरे अपोज में थे, जॉर्डन, इजिप्ट, सीरियन और लेबनीज आर्मी ने अटैक कर दिया israel के ऊपर। अब आप समझो, एक ऐसा देश जो अभी-अभी आजाद हुआ है उसके ऊपर ये आपकी चारों कंट्रीज ने एक साथ अटैक किया। अब मैप में देखिए आप ध्यान से, ये पूरा का पूरा रीजन जो है ये तब का दिखाया गया है ये 1947 के प्लान के अनुसार।
ये है आपका पैलेस्टीन का एरिया, ये भी पैलेस्टीन है, ये भी पैलेस्टीन है, ये israel है। अब यहाँ पे देखिए अटैक होता है हर जगह से। यहाँ से आपकी सीरियन आर्मी, लेबनीज आर्मी, आपकी इस साइड से इजिप्शियन आर्मी और जॉर्डन की आर्मी यहाँ पे अटैक करती है। अटैक का जो रिजल्ट होता है वो बहुत ही सरप्राइजिंग होता है। सबको, पूरी वर्ल्ड को ये लग रहा था कि फोर आर्मीज एक न्यूली डेवलप्ड नेशन, एक न्यूली बॉर्न नेशन के ऊपर जो है अटैक करेंगी, तो ऑब्वियस सी बात है कि israel कैसे डिफेंड करेगा। बट आप रिजल्ट देखिए, यहाँ पे israel ने पूरा का पूरा जो रीजन है, जो पैलेस्टीन का भी रीजन था, उसको भी अपने अंडर कर लिया। और आप देखोगे बस ये वेस्ट बैंक का एरिया और ये gaza strip रह गई, बाकी पूरा का पूरा जो एरिया है वो israel ने कवर कर लिया। सी देखिए israel की जो सबसे बड़ी ताकत है, आप यहाँ पे थोड़ा सा ज्यूश के बारे में भी समझिए। गांधी जी ने भी अपने एक आर्टिकल में लिखा था द हरिजन के अंदर कि ये जो ज्यूश हैं ठीक उसी तरीके से इनके साथ भी डिस्क्रिमिनेशन किया गया है जैसे हिंदूज ने अनटचेबल्स के साथ किया। जो भारत में अनटचेबल्स की स्थिति है ठीक वैसे ही स्थिति ज्यूज के साथ क्रिश्चियनिटी, मुस्लिम, इन दोनों रिलीजन ने की है। तो बहुत ही ज़्यादा हॉलोकॉस्ट जो है ज्यूश को काफ़ी पहले से भी झेलना पड़ा है और क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा है। आपको पता है इस कम्युनिटी की सबसे बहुत एक क्वालिटी वाली बात यह है कि ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है। आपस में इनकी बॉन्डिंग, मतलब ये किसी एक कॉज के लिए जो है एक साथ मिलके खड़े होते हैं। और अगर आप ज्यूज देखोगे तो पूरे वर्ल्ड में बहुत ही ज़्यादा एजुकेटेड और डेवलप्ड आपको फैमिलीज देखने को मिलेंगी। इवन अगर आप यूएसए के अंदर जाओगे तो आप, आपको, आप कह लो फोर्ब्स की टॉप टेन लिस्ट में जो है दस जूस का नाम, नाम जो है यहाँ पे बिजनेसमैन का नाम देखने को मिला है। फेसबुक के सीईओ और फाउंडर मार्क जुकरबर्ग भी एक ज्यूज हैं। तो आप समझो कि ये छोटी सी पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा एडवांस्ड अपने आप को इन्होंने बनाया है क्योंकि इन्हें बहुत पहले से ही पता था कि इनके खिलाफ कई सारे यहाँ पे कंट्रीज जो हैं इनके एनिमी नेशंस हैं और उनसे इन्हें लड़ना है। तो इस वजह से इस पूरी की पूरी कम्युनिटी में israel के अंदर रहकर अपने आप को एक सेल्फ सफिशिएंट बनाया है। इवन आज के डेट में जब ये अटैक भी हो रहा है तो israel बार-बार ये कह रहा है कि मुझे सिर्फ मॉरल सपोर्ट चाहिए, क्योंकि उन्होंने, उनके पास एडवांस्ड वेपन से लेके हर एक चीज़ है जिससे वो खुद को डिफेंड कर सकते हैं। लेकिन हम बात करेंगे कि आखिर ये अटैक जो है कैसे हुआ आने वाले स्लाइड में। लेकिन अभी आप देखिए यहाँ पे 1948 में जो पैलेस्टीन का एरिया था, इवन जो डिवीजन था यूएन प्लान का, उससे हटकर यहाँ पे israel ने काफी सारे रीजन्स को पैलेस्टीन के भी कब्जा लिया। देखिए ये जो पूरी की पूरी वॉर थी जिस जो 1948 की, इसे बिल्कुल ही कैटास्ट्रॉफिक कहा जाता है इन Palestine के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि भाई यहाँ पे Palestine का ही नुकसान हुआ, उसी की टेरिटरी जो है israel के अंदर गई। लेकिन यहाँ पर भी बात रुकी नहीं। उसके बाद देखिए अगेन यहाँ पे अरब और israel के बीच में Six-Day War होती है। सी, अगर आपको कभी ज्यूश होलोकॉस्ट देखना है तो एक आपकी मूवी है शिंडलर लिस्ट, आप वो देख सकते हो, उसमें अच्छे से बताया हुआ है कि ज्यूश कम्युनिटी के साथ वर्ल्ड वॉर सेकेंड के दौरान क्या-क्या हुआ। और साथ ही साथ Six-Day War के ऊपर भी एक सीरीज बनी है जिसमें बताया है कि मोसाद का एक स्पाई किस तरीके से यहाँ पे इतना बड़ा रोल प्ले करता है और israel ने जो ये वॉर जीती है ये सिर्फ उस एक एजेंट के ऊपर, उस एक एजेंट की वजह से जीती है जिसने सीरिया, लेबनान और जॉर्डन के अंदर जाकर स्पाइस कंडक्ट किए थे। तो यहाँ पे देखो अगेन Six-Day War होती है 1967 में और israel की विक्ट्री होती है। और आपको पता है Sinai peninsula, Gaza strip, West Bank का पूरा रीजन, जेरूसलम, गोलन हाइट्स, देखिए गोलन हाइट्स सीरिया का रीजन है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। इन सारी चीजों को जो है israel कब्जा लेता है। यानी कि आप समझिए कि Palestine का पार्ट तो यहाँ पे ऑक्यूपाई करता ही करता है इजरा-, वो, israel, सीरिया का भी पार्ट और सिनाई पेनिनसुला जो कि इजिप्ट के अंदर है वो सारी के सारे रीजन्स को ऑक्यूपाई कर लेता है। नेक्स्ट हम देखते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वॉर होती है यहाँ पे Yom Kippur War, ठीक है। Yom Kippur War बेसिकली यहाँ पे आप देखोगे इजिप्ट और सीरिया ने शुरू की थी। क्यों शुरू की थी? हमें पता है कि 1967 की जो वॉर हुई थी उसमें सिनाई पेनिनसुला और आपका ये गोलन हाइट्स का रीजन, ये सारा का सारा जो है israel ने ऑक्यूपाई कर लिया था। बार बार जो है देखिए अभी सुना, जो ये सिनाई पेनिनसुला है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका स्वेज कैनल यहीं से जाता है और ये आपका पूरा मेडिटेरेनियन सी का पूरा रीजन है और ये जो ट्रेड पास होता है इजिप्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप समझ सकते हो कि कितने इंपॉर्टेंट रीजन पे यहाँ पे israel ने कब्जा किया था और क्यों इजिप्ट चाहता था इसे लेना। तो इसी रीजन की वजह से यहाँ पे बार बार जो है israel और अरब नेशंस के बीच में वॉर होती रही है। और आप एक और चीज समझिए, जो Yom Kippur War है ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वॉर में भी सेम सिमिलरिटीज पाई गई हैं जो आज की वॉर हुई है, आज का जो अटैक हुआ है। कैसे? देखिए जब Yom Kippur War हुआ था उस समय भी यहाँ पे एक रमजान का इनका कुछ होली फेस्टिवल चल रहा था और आज का, आज जो ये सेवेंथ अक्टूबर को ये अटैक हुआ है इस समय भी इनका एक फेस्टिवल चल, चल रहा था, कोई जूश का होली फेस्टिवल। और आप देखोगे कि Yom Kippur War की भी अटैक की खबर israel यानी मोसाद एजेंसी को बिल्कुल भी नहीं लगी थी। और यहाँ भी आप देख रहे हो कि जो, जो अटैक हुआ है israel पे ये एकदम सरप्राइज अटैक है और इसी के कारण यहाँ पे बहुत ही ज्यादा कैजुअलिटीज भी देखने को मिल रही हैं। तो यहाँ अगेन Yom Kippur War जो है इन्हीं सारे रीजन्स को वापस लेने के लिए लड़ी गई थी। स्वेज कैनल का जो रीजन है उसे वापस लेने के लिए लड़ी गई थी। कब हुई थी? 1973 के अंदर।
इसके बाद देखिए यहाँ पर कई बार इजिप्ट उस वॉर में जो ये आपकी Yom Kippur War है, इसके बाद यहाँ पर इजिप्ट और israel के बीच काफ़ी सारे पीस ट्रीटीज़ हुई, जिसमें ये कहा गया कि जिसमें ये पीस ट्रीटी के दौरान कि सिनाई पेनिनसुला जो है वापस से इजिप्ट को सौंप दिया जाए और यहाँ पर जो israel के कुछ ऑक्यूपाइड एरिया हैं लाइक गोलन हाइट्स और ये सारी चीज़ें, इनकी भी डी एस्केलेशन की बात चल रही थी, लेकिन इसका कोई रिजल्ट हमें देखने को नहीं मिलता है। दो हज़ार दो, दो में यहाँ पे सऊदी अरेबिया ने ये एक प्रपोज किया था israel को कि देखिए अगर आप गोलन हाइट और यहाँ पर जो ईस्ट जेरूसलम की सिटी है अगर आप उसे कैपिटल बना दें palestine का, गोलन हाइट्स ये सारी जो रीजन है अगर आप वो वापस दे दें तो हम आपस में एक पीस ट्रीटी कर सकते हैं। लेकिन अगेन यहाँ पर उस जो प्रपोज ट्रीटी थी israel ने उसका कोई जवाब नहीं दिया। फिर हम देखते हैं दो हज़ार दस का जो समय आता है उसमें अरब स्प्रिंग होती है। सी देखिए मिडिल ईस्ट की जो पूरी की पूरी पॉलिटिक्स है वो फ्रेम करेगी कि israel के साथ जो है, israel के जो रिलेशंस है बाकी अरब नेशंस के साथ वो किस तरीके से आगे मोल्ड होंगे। तो यहाँ पे दो हज़ार दस में अरब स्प्रिंग के अंदर क्या होता है, देखिए जो जितने भी मोनार्क रहते हैं उनको हटाकर यहाँ पर एक न्यू थिंकिंग और एक डेवलप थॉट प्रोसेस के साथ जो है ये जितने भी मिडिल ईस्ट कंट्रीज हैं वो आगे बढ़ने का सोचती हैं, अपने आप को इन ऑर्थोडॉक्स जो रूढ़िवाद सोच है उससे बाहर निकाल के एक न्यू मॉडर्न एरा की तरफ बढ़ने की कोशिश करती हैं। तो यही हम देखते हैं कि दो हज़ार दस में पूरा का पूरा ये अरब स्प्रिंग प्रोटेस्ट जो है मिडिल ईस्ट में देखने को मिलता है। फिर देखिए साथ ही साथ वहां पर जो सऊदी अरेबिया के अंदर new crown prince Mohammed bin Salman आते हैं, उनके भी कुछ ऐसी ही विचारधारा रहती है कि हमें जो है अब आगे आने वाले समय में ये सारी रूढ़िवादी सोच यानी ऑर्थोडॉक्सिटी को छोड़कर और डेवलपमेंट की तरह आगे बढ़ना चाहिए। तो यहाँ पर इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए israel के साथ Abraham अकॉर्ड साइन किया जाता है। अब देखिए 1979 में इजिप्ट और 1994 में जॉर्डन, आपको पता है कि ये जो Yom Kippur War हुई थी 73 के बाद, 79 में यहाँ पे इजिप्ट और israel के बीच और 94 में जॉर्डन और आपका israel के बीच पीस डील साइन हो चुकी थी। और ये जो पीस डील थी यही आगे चल के जो आपका ओस्लो एकॉर्ड होता है उसका बेसिक फंडामेंटल जो है पॉइंट बनता है। तो देखिए यहाँ पे इजिप्ट ने और साथ ही साथ जॉर्डन ने पीस ट्रीटी साइन कर ली, Abraham Accords साइन कर लिया यूएई ने israel के साथ, फिर आगे चल के बहरीन और सूडान और मोरक्को भी जुड़ जाते हैं। तो आप देख सकते हो कि धीरे धीरे इन सारे अरब कंट्रीज के जो रिलेशन थे israel के साथ ये तो स्टेबलाइज हो, हो जाते हैं। बट अब समस्या कहाँ आती है, अब देखिए हम यही बात करेंगे hamas की।
अब होता क्या है कि ये सारी चीजें अरब और israel नेशन के बीच में तो चल ही रही हैं, इसी में कहानी चल रही है 1928 से मुस्लिम ब्रदरहुड की। सी हसन अल बना, ये एक इजिप्ट में रहने वाला पॉलिटिकल और रिलीजियस लीडर था। इसने मुस्लिम ब्रदरहुड की जो है शुरुआत की थी जब फ़लस्तीन में ब्रिटिश रूल चलता था। उसी समय यहाँ पर इसने एक मुस्लिम ओरिएंटेड सोसाइटी बनाई थी। फिर हम देखते हैं कि वो जो छोटी सी सोसाइटी रहती है वो 1964 जब Six-Day War का टाइम चल रहा था उस समय आकर पैलेस्टीनियन लिबरलाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन के रूप में जो है यहाँ पे जन्म लेती है। अब देखिए 1967 में जब Six-Day War होती है और israel West Bank, East Jerusalem और gaza strip को कैप्चर कर लेता है, तब पीएलओ और israel की जो डिफेंस फोर्सेस हैं उनके बीच में काफी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलते हैं। उसी समय आप देखोगे कि एक यहाँ पे, अ, अ, लीडर रहते हैं, पॉलिटिकल और रिलीजियस लीडर, जिनका नाम रहता है यसीन, अहमद यसीन। ठीक है, ये जो हैं एक मुस्लिम ब्रदरहुड को इस्टेब्लिश करने में और साथ ही साथ देखिए ये एक आप कह लो कि रेफ्यूजी रहते हैं फ़लस्तीन के अंदर, तो यहाँ पे इस्लामिक सेंटर की जो है इन्होंने स्थापना की। क्या नाम रखा? मुजामा अल इस्लाम। तो इसकी यहाँ पे स्थापना की गई। अब देखिए शुरुआत में इस इस्लामिक सेंटर को, अ, israel ने भी समझा कि ये एक तरीके का चैरिटी इवेंट है और ये एक एसोसिएशन है, और इसको israel ने भी सपोर्ट किया कि ठीक है, इनके लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, इस्लामिक यूनिवर्सिटीज़, ये सारी चीज़ें जो है gaza के अंदर, अ, israel ने खुद डेवलप कराई। लेकिन देखिए आप समझिए कि ये जो अहमद यसीन था, इसकी जो सोच थी, जो विचारधारा थी, वो बहुत ही ज़्यादा रेडिकलाइज थी। ये सब एक दिखावे के लिए था, अंदर ही अंदर वो एक इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी ग्रुप तैयार कर रहा था जो कि आगे चलकर यहाँ पे जो है israel के साथ लड़ाई करे। अब देखिए धीरे-धीरे क्या होता है कि 1980s आते आते यहाँ पे पीएलओ और इस्लामिक डिफेंस में काफी सारे कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने लगते हैं। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर, अ, 1990s के पहले का जो समय होता है उसमें फॉर्म होता है hamas का ग्रुप और यसीन उसका वन ऑफ द को फाउंडर रहता है। अब देखिए यसीन यहाँ पर hamas का एक को फाउंडर रहता है। यहाँ पे 3 से 4 लोग मिलके इस hamas ऑर्गेनाइजेशन को शुरू करते हैं। कैसे शुरू हुई हम बात करेंगे जब हम ईरान की बात करेंगे कि किसने इसे फंड किया। सबसे पहले समझिए कि इनके कैसे यहाँ पे, अ, gaza और फ़लस्तीन के अंदर इनका कैसे इवॉल्वेशन हुआ। तो यहाँ पे जो शेख यसीन है वो आगे चल के बहुत ही ज़्यादा इन hamas ग्रुप को यूज़ करके जो है israel को बार-बार यहाँ पे अटैक करता है, कई सारी सुसाइड बॉम्बिंग्स करवाता है और इस तरीके से जो है हम देखते हैं कि काफ़ी सारी कैजुअलिटीज israel के अंदर देखने को मिलती हैं।
लेकिन देखिए अगेन israel एक डिप्लोमेसी रूट अपनाना चाहता है, तो वो क्या करता है कि hamas के ही जो अदर मेंबर रहते हैं उनके साथ जो है उन्हें ये आ, मतलब आप कह लो कि उन्हें ये मनाने में सक्षम हो जाता है कि जो यसीन है वो hamas के और palestine के आगे के फ्यूचर के लिए सही नहीं है। इस तरीके की जो उसकी रेडिकलाइज्ड सोच है ये मतलब hamas का गलत एंड जो है गलत एंड की तरफ ले जाएगी। तो यहाँ पर देखिए जो यसीन है उसको फाइनली यहाँ पे असैसिन कर देती है israel की डिफेंस फोर्सेस, और इसमें इनकी जो मदद करते हैं बाकी के जो hamas के फाउंडर्स रहते हैं। अब आप समझ सकते होंगे कि वो एक बात कही जाती है ना कि एक आयरनी है ये कि hamas जिसके कुछ फाउंडिंग मेंबर्स को israel ने खुद सपोर्ट किया था नाइनटीन सेवेंटीज़ और एटीज़ में, सो that यहाँ पर जो यसीन है और जो उसका सक्सेसर है उसको मारा जा सके, और अब हम, अब हम देख रहे हैं कि वापस से ये ग्रुप जो है israel को किस तरीके से रिटेलिएट कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार चार में जब यसीन को मारा जाता है उसके बाद से hamas क्या करता है कि लगातार इजरायली फोर्स के ऊपर हमला शुरू कर देता है। फिर israel यहाँ पर कहती है कि यसीन क्योंकि मारा गया है और जो को फाउंडर्स थे उन उनकी मदद से, तो यहाँ पर israel और hamas के बीच में एक आप कह लो कि यूनिलैटरल टाइप की डिसीजंस होते हैं और israel जो है gaza से पुल आउट कर लेती है। ये आप देखो ये जो gaza का रीजन है यहाँ से पुल आउट कर लेती है। फिर क्या होता है कि यहाँ पर एक लेजिस्लेटिव इलेक्शन कराने की बात की जाती है palestine जो का जो रीजन है वहां पर। तो अब आप यहाँ पे मैप में देखिए वेस्ट बैंक और ये gaza, इन दो जगहों पर यहाँ पे पैलेस्टीनियन लेजिस्लेटिव इलेक्शन कंडक्ट कराए गए। अब इसमें दो पार्टीज थी, पहली तो hamas थी और दूसरी थी फतेह। अब इन दोनों पार्टीज में hamas जीत जाती है चौहत्तर सीट्स के साथ। अब देखिए क्या होगा धीरे धीरे कि यहाँ पर hamas और फतेह का जो ग्रुप है, इन दोनों पॉलिटिकल ग्रुप में जो है काफी सारी टेंशन्स बढ़ने लगेंगी। तो स्पेशली वेस्ट बैंक के अंदर जो है यहाँ पर फतेह और hamas ग्रुप के बीच में टेंशन्स बढ़ने लगी और हम आगे देखते हैं कि जो फतेह है उसने hamas को यहाँ से पूरा का पूरा निकाल दिया और gaza में hamas ने अपना पूरा का पूरा जो उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसे इस्टेब्लिश किया और gaza के अंदर से जो फतेह ग्रुप था, फतेह पॉलिटिकल ग्रुप था, उसका भी खात्मा कर दिया गया। तो यहाँ पर दो हज़ार सात के बाद पूरा का पूरा जो gaza का एरिया है वो hamas ने कब्जा लिया और आप देखोगे कि उसके बाद से इजरायली फोर्स को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है gaza के इशू को टैकल कर पाना और israel ने पूरा का पूरा जो है gaza के बॉर्डर पर ब्लॉकेड इंपोर्ट, पूरा का पूरा ब्लॉकेड इंपोज कर दिया है, ब्लॉकेड्स लगा दिए हैं।
अब देखिए जब से यहाँ पर 2007 में ये सारी कहानियां चलती हुई आ रही थी, हमने देख लिया कि अरब इसराइल नेशन का कॉन्फ्लिक्ट चला, कई सारी वॉर्स हुई, इजिप्ट जॉर्डन के बीच में ट्रीटी साइन हुई, फिर Abraham एकॉर्ड हुआ, यूएई सऊदी ने अपने रिलेशंस को नॉर्मलाइज किया। फिर यहाँ पर हम देखते हैं कि अब अरब नेशंस का तो अलग है, लेकिन फलस्तीन के अंदर भी मिलिटेंट ग्रुप्स जो हैं वो बनने लगे थे, उनको अभी भी फलस्तीन चाहिए था और इसराइल को वो ख़त्म करना चाहते थे। और इसी के चलते 2007 में जो hamas है वो फाइनली जो है प्रॉपर तरीके से gaza के अंदर इस्टेब्लिश हो जाते हैं। और 2007 से अभी तक लगातार जो है ये जो hamas और israel हैं इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिल रहा है। नाउ अब हम बात करेंगे प्रेजेंट डे की। हमने हर एक चीज यहाँ पे डिस्कस कर ली। अब यहाँ पर देखिए सेवेंथ अक्टूबर 2023 को क्या होता है। 2023 में यहाँ 5000 रॉकेट सरप्राइजिंगली अटैक करते हैं israel को। आप यहाँ पर ये जो ऑरेंज कलर से रीजन देख रहे हो, इस, इस रीजन में यहाँ पे gaza के अंदर से hamas ने अटैक किया है। जो ऑरेंज कलर के जितने भी रीजन देख रहे हो, यहाँ, यहाँ जो इनके रॉकेट्स हैं वो यहाँ पर डिस्ट्रक्शन कॉज किए हैं। और आपको पता है ये जो म्यूजिक फेस्टिवल है ये बॉर्डर रीजन के इधर ही कहीं आपका म्यूजिक फेस्टिवल भी देखने को चल रहा था जब ये पूरा का पूरा अटैक प्लान किया। और साथ ही साथ आप देखिए सेवेंथ अक्टूबर को इस अटैक को अंजाम देने के बाद यहाँ पर वीडियो भी रिलीज की गई कि किस तरीके से इस अटैक को अंजाम दिया गया था। और जैसा कि जैसा ये अटैक देखा जा रहा है, इसके पीछे सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है कि मोसाद, जो कि पूरे विश्व की सबसे, आप कह लो फर्स्ट नंबर की इंटेलिजेंस एजेंसी है, उससे इतनी बड़ी जो चूक है वो कैसे हो गई। सी अब देखें यहाँ पर हम थोड़ा सा समझेंगे कि मोसाद यहाँ पे क्यों फेल हो गया, क्या कहा जो एक्सपर्ट्स हैं वो क्या कह रहे हैं। एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि जो अभी प्रेजेंट सरकार है benjamin netanyahu की israel के अंदर, वो जो है जब से वो पावर में आए हैं तो यहाँ पर gaza पे जो फोर्सेस डिप्लॉयड थी उनको थोड़ा सा हटा के उनका जो मेन ध्यान चला गया था वो वेस्ट बैंक रीजन की तरफ चला गया था। और hamas भी कुछ समय से अ, israel को ऐसे इंडिकेशंस दे रहा था कि हाँ ठीक है, हम नॉर्मल हैं, हम आगे जो है मॉडर्नाइज हो गए हैं, हम, अ, हम बातचीत और डायलॉग के प्रोसेस से जो है कोई भी समस्या का हल निकालेंगे। तो एक कहीं ना कहीं ये इल्यूजन क्रिएट किया गया था hamas द्वारा। और आप समझो कि इस अटैक की प्रॉपर प्लानिंग हुई है, क्योंकि इतना बड़ा अटैक किसी ट्रेनिंग और यहाँ पर बहुत ही बड़ी फंडिंग भी की गई है, बिना फंडिंग के नहीं अंजाम को पहुंचाया जा सकता है। तो यहाँ पर जो नाम आ रहा है वो आ रहा है ईरान का, कि इन सब के पीछे ईरान का जो है हाथ है इनको ट्रेनिंग प्रोवाइड कराने में। अब देखिए ये रीजन पे यहाँ पर जितने भी हमले किए थे, अब israel ने कहाँ कहाँ एयर स्ट्राइक्स की हैं, ये जो आप ब्लू कलर का रीजन देख रहे हो यहाँ पर israel, इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने यहाँ पर gaza की, gaza strip के अंदर यहाँ पे अटैक किया है hamas वालों के ऊपर। और साथ ही साथ देखिए इस बार जो israel है वो काफ़ी अग्रेसिव चल रहा है। ये बहुत ही बड़ा, बड़े लेवल पर hamas द्वारा किया गया अटैक है और israel ने इस बार gaza strip के अंदर फूड, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर की पूरी सप्लाई कट कर दी है। अभी तक जब भी hamas का हमला होता था और israel डिफेंस फोर्सेस जब रिटेलिएट करती थी तो अक्सर वो वार्निंग्स दिया करती थी कि जो भी सिविलियन है gaza, gaza strip के अंदर, जो भी सिविलियन पैलेस्टीनियंस हैं वो उस जगह को खाली कर दें सो that जो hamas का टेररिस्ट ग्रुप है बस उन्हीं को हार्म पहुंचाया जा सके। लेकिन इस बार जो है बिल्कुल ही अग्रेसिव तरीके से इजरायली डिफेंस फोर्सेस आगे बढ़ रही हैं विदाउट एनी वार्निंग और उन्होंने पूरी की पूरी पावर सप्लाई तक कट कर दी है। यहाँ पे पहले जवाबी हमले में hamas का जो इंटेलिजेंस ऑफिस था उसको यहाँ पर israel डिफेंस फोर्सेस ने पूरी तरीके से डिस्ट्रक्ट कर दिया है। और अब हम देख रहे हैं कि hamas वाले बचने के लिए बार-बार यहाँ पर कह रहे हैं कि आप जो है अगर, अ, बैक नहीं होगे और इस तरीके से बिना वार्निंग के हमले करोगे तो हम एक-एक हॉस्टेजेस को परसिक्यूट कर देंगे। तो ऐसी चीजें देखने को मिल रही हैं। अब देखिए ये जब अटैक हुआ इसके बाद, अ, जो israel के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल ही यहाँ पे कोई भी मरम्मत नहीं बरती जाएगी, अग्रेसिव तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। UN जो पैलेस्टीनियंस हैं उन्होंने यूनाइटेड नेशन के अंदर जाके सर-, शरण ली है और आप बिलीव नहीं करोगे जो नंबर्स हैं इन रिफ्यूजीज का 104 मिलियन डॉलर तक के यहाँ पे इंतजामात करने को, अ, यहाँ पे दिया जा रहा है, फंड एलोकेट किया गया है सो that जो पैलेस्टीनियन सिविलियंस रिफ्यूजी हैं जिनका कोई दोष नहीं है इस फाइट, अ, इस फाइट के बीच में, इस वॉर के बीच में, उन्हें यहाँ पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जा सके। और साथ ही साथ आप देखोगे israel के अंदर वॉर कैबिनेट का निर्माण किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्या है वॉर कैबिनेट? देखिए यहाँ पे मैं बार बार कहती हूँ israel के अंदर ऐसी सिचुएशन आई है तो यहाँ पर ऑपोजिशन और गवर्नमेंट इन दोनों ने साथ मिलकर साथ में सरकार बना ली है और यहाँ पर फिर से कैबिनेट बनने वाला है और ये एक वॉर कैबिनेट होगा जिसमें ऑपोजिशन और गवर्नमेंट जो प्रेजेंट अभी रूल कर रहे हैं दोनों ही मेंबर्स रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कोई भी अगर बाहरी हमला होता है तो जो इनकी कम्युनिटी है वो अंदर से पूरी तरीके से यूनाइटेड हो जाती है। इंडिया ने ऑपरेशन अजय लॉन्च किया है, जो भी इंडियंस जो है israel के अंदर फंसे हुए हैं उनको वापस ले आने के लिए। साथ ही साथ यहाँ पे देखिए israel डिफेंस मिनिस्टर ने अपने नाटो काउंटर पार्ट से बात करनी भी शुरू कर दी है। अब आप समझो कि hamas ने इतना बड़ा हमला किया है तो ऑब्वियसली कुछ सोच के किया होगा, क्योंकि israel से पंगा लेना is not a small cake, समझ रहे हो आप, क्योंकि यहाँ पर israel के साथ अमेरिका है, अमेरिका है, पूरा नाटो है, पूरा मतलब आप कह लो पूरे यूरोपियन कंट्रीज हैं, वो israel को हर हद तक डिफेंस करेंगी। और मतलब अमेरिका का तो ऐसा है कि वो बस आप कह लो कि अमेरिका के अंदर बहुत सारे ज्यूश हैं जो कि अमेरिका की इकोनॉमी को इम्पैक्ट करते हैं। एक ये भी बहुत बड़ा रीज़न है कि सारे के सारे जो कंट्रीज हैं वो israel के इतने सपोर्ट में हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे चाइना का क्या इंस्टेंस देखने को मिला है? सी चाइना ने यहाँ पे कहा है कि ये जो इसराइल और hamas के बीच में वॉर चल रही है, इसको लेकर वो इजिप्ट के साथ काम कर रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पे शांति बनाई जा सके। और साथ ही साथ वो यूएई के साथ और सऊदी अरेबिया के साथ भी काम कर रहे हैं कि ईरान के साथ यहाँ पर चर्चा की जा सके। और चाइना का ये कहना है कि ऑब्वियसली हम पीस चाहते हैं पूरे विश्व में। तो ये सारी चीज़ें देखिए अटैक के तुरंत बाद जो है निकल के आई हैं। अब देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे hamas और Hezbollah के बारे में। ये जब अटैक हुआ, इसके पीछे का क्या ऑब्जेक्टिव बताया गया? सी देखिए, जो hamas के लीडर हैं उनका ये कहना है कि ये जो अरब नेशन और इसराइल के बीच में पीस डील साइन हो, साइन हो रही हैं और उससे पूरी दुनिया कह रही है कि जो स्थिति है वो नॉर्मलाइज हो गई है, लेकिन hamas के लीडर का ऐसा मानना नहीं है। उनका ये कहना है कि ये डील साइन होने से इसराइल और palestine के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो ख़त्म नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए Hezbollah, यहाँ पे Hezbollah ने भी स्टेटमेंट दी है कि ये जो पूरी की पूरी परिस्थिति है, जो सिचुएशन है, उसको Hezbollah की लीडरशिप जो है, मतलब केयरफुली जो है फॉलो कर रही है और hamas लीडर के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में बनी हुई है। अब देखिए यहाँ पर Hezbollah कौन है। देखिए Hezbollah मतलब होता है पार्टी ऑफ गॉड। आप देख सकते हो इमेज में ये Hezbollah के फाइटर्स हैं। अगर आप सबसे पहले समझो कि Hezbollah की स्ट्रेंथ क्या है, फिर हम देखेंगे कि ये कहाँ से इस कहानी के बीच में आता है। देखिए Hezbollah 2021 की अगर हम बात करें तो Hezbollah की एक लाख फाइटर्स की पूरी की पूरी आर्मी है, इनके पास प्रिसीजन रॉकेट्स हैं और साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो पूरा का पूरा जो Hezbollah है वो लेबनान की जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है और जो वहाँ की पॉलिटिक्स है उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और एक बात और समझिए, यहाँ पे ये शिया कम्युनिटी है, शिया कम्युनिटी है। यहाँ पे देखिए मुस्लिम कम्युनिटी की में दो कम्युनिटीज होती हैं, एक शिया और एक सुन्नी। ईरान जो है वो आप कह लो एक शिया कम्युनिटी है और अगेन Hezbollah भी शिया कम्युनिटी है, palestine के अंदर भी जो कम्युनिटी है वो शिया है। और अक्सर आप देखोगे जो बड़े बड़े नेशन है लाइक सऊदी, यहाँ पे सुन्नी कम्युनिटी रहती है। तो ऐसा मुस्लिम रिलीजन का मानना है कि सुन्नी बड़े हैं और शिया छोटे हैं और इनके आपस में भी कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते हैं। तो देखिए Hezbollah यहाँ पे इनके पास हर एक वो चीज़ है जो एक वेल इक्विप्ड ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए। पॉलिटिकल पावर के साथ साथ वेपन की पावर भी इनके पास है। अब इनको फंड कौन करता है? Hezbollah की टोटल फंडिंग जो है वो ईरान से आती है। आपको मैं बता दूँ कि यहाँ पर Hezbollah जो है इकलौती ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इजरायली फोर्स को सदर्न लेबनान से मजबूर कर दिया कि वो बाहर निकल जाएँ। आज तक इसराइल कभी बैकफुट पे नहीं आया है, कभी पीछे नहीं हटा है, लेकिन यहाँ पे Hezbollah ने इसराइल को मजबूर किया कि वो उनकी सदर्न लेबनान की टेरिटरी 2000 में छोड़कर वापस चले जाएँ।
अब देखिए हम बात करेंगे ईरान और लेबनान की। अब आप धीरे धीरे समझ रहे होंगे कि किस तरीके से यहाँ पे israel के आसपास की जो कंडीशंस हैं वो डेवलप हो रही हैं। अब यहाँ पे स्टोरी में ईरान का रोल आएगा, देखिए, क्योंकि ईरान का ही मेन रोल है Hezbollah को खड़ा करने में और साथ ही साथ यहाँ पर hamas के पीछे भी कैसे है हम बात करते हैं। देखिए 1979 में, 1979 के पहले ईरान के अंदर शाह की सरकार थी जो कि एक यूएस फ्रेंडली, फ्रेंडली सरकार थी और ये यूएस और यूरोपियन कंट्रीज से मिल मिला के रहते थे। उसके बाद क्या होता है, 1979 के बाद ईरान के अंदर तख्ता पलट होता है, यानी कि जो पावर है वो ट्रांसफर हो जाती है और ये पहुँच जाती है शिया मुस्लिम रिवॉल्यूशनरी रिजीम के पास। और देखिए जो इनके लीडर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एंटी अमेरिकन और एंटी इजरायली विचारधारा के होते हैं। तो 1980 से ईरान ने लगातार जो है यहाँ पर लेबनान के अंदर और कई सारे पैलेस्टीनियन फाइटर्स को जो है यहाँ पर फंडिंग प्रोवाइड की है, वेपन्स प्रोवाइड किए हैं, ताकि जो लेबनान और पैलेस्टीन का एरिया है वहाँ पर एक मिलिटेंट ग्रुप जो है खड़ा कर सकें। इसकी शुरुआत देखें कब होती है, कब Hezbollah को बनाने की शुरुआत होती है। 1982 में israel जो है लेबनान को इन्वेड कर देता है। आप देख सकते हैं ये है israel की बॉर्डर, ठीक है, ये है आपका गोलन हाइट, ये सीरिया है, ये जॉर्डन है और ये है पूरा का पूरा लेबनान। अब israel जो है यहाँ से अटैक लॉन्च कर देता है। अब आप समझिए ये अटैक क्यों लॉन्च किया गया। बार बार जो ये पैलेस्टीनियन यहाँ पे लेबनीज पैलेस्टीनियंस हैं वो israel पे छोटे छोटे अटैक्स कर रहे थे। इसी के काउंटर अटैक में israel ने 1982 में यहाँ पर इन्वेजन कर दिया। अब इन्वेजन में आप ये जो एरिया देख सकते हो, ये जो ये जो स्ट्रेट लाइनिंग की है, ये सारी की सारी जो है आपकी इजरायली डिफेंस फोर्सेस के अंदर आ गई और ये जो एरिया है ये यूएन, यूएन ने अपने अंदर एक्वायर कर लिया। अब आप देखोगे कि जब ये लड़ाई चल रही थी उसी समय जो ईरान था उसने अपने रिवॉल्यूशनरी गार्ड्स की कुछ टुकड़ी जो है यहाँ पे साउथ लेबनान में भेजी, well trained, well armed, equipped. इन्होंने शुरुआत की Hezbollah ग्रुप की उसके अंदर। और आप देखोगे कि आने, आने वाले समय में यहाँ पर 2000 के अंदर ये ग्रुप इतना ईयर जो है 2000 का ईयर जो आया उस समय ये ग्रुप इतना स्ट्रांग हो गया कि फाइनली israel डिफेंस फोर्सेस को ये पूरा का पूरा सदर्न रीजन से वापस जो है अपनी आर्मीज को डी एस्केलेट करना पड़ा, वापस बुलाना पड़ा। तो आप समझ सकते हो कि जो Hezbollah है वो ईरान की सबसे बड़ी सक्सेस के रूप में देखा जाता है। पहले अगर हम बात करें तो ईरान जो है यहाँ पर आप कह लो israel के अंदर हथियार सप्लाई करने के लिए कुछ ये रूट अपनाता था। israel को जब पता चला तो यहाँ पर इस रूट को बंद भी कर दिया israel ने, लेकिन अगेन जो ईरान है वो यहाँ पर Hezbollah के थ्रू पूरा आर्म्स और एमुनेशंस जो है वो hamas को प्रोवाइड कराता है। और इवन जब Hezbollah की अच्छे से पोजीशनिंग हो गई लेबनान के अंदर, उसने साथ ही साथ यहाँ पे hamas के जो फाइटर्स थे उनको और ज़्यादा ट्रेनिंग प्रोवाइड की और इक्विप्ड किया आर्म्स और आर्मामेंट से, सो that वो israel के ऊपर अटैक लॉन्च कर सके। और अगर हम प्रेजेंट की अभी कंडीशन जो देखें उसमें सीधे-सीधे कहा जा रहा है कि इतना बड़ा जो ऑपरेशन है उसके पीछे पूरी की पूरी ईरान की ट्रेनिंग है। अब देखिए हमने देख लिया कि यहाँ पे लेबनान का और ईरान का क्या रोल है, तो हमने सारी डेवलपमेंट्स अभी तक की समझ ली। अब देखिए प्रेजेंट जो ये सिनेरियो चल रहा है, जो ये पूरा का पूरा अटैक हुआ है, इसके अंदर Hezbollah इन्वॉल्व है, hamas इन्वॉल्व है, साथ ही साथ अभी आप देखोगे कि सीरिया भी यहाँ पर, अ, Hezbollah और hamas के साथ ही है। तो यहाँ पर किस तरीके की कंडीशंस डेवलप हो रही हैं, israel ने ये कहा है कि ये एक लॉन्ग टर्म वॉर चलने वाली है और बाकी सारे नेशंस का इस पे क्या स्टेक है। सी देखिए पूरे वर्ल्ड के ऑलमोस्ट 84 नेशन ने israel को सपोर्ट किया है, जिसमें फ्रांस, जर्मनी, इटली, यूके, यूएसए ये लोग शामिल हैं। साथ ही साथ देखिए इंडिया ने भी यहाँ पर कंडेम्ड किया है कि इस तरीके का टेररिस्ट सपोर्ट जो है इंडिया बिल्कुल भी यहाँ पर आप कह लो कि सपोर्ट नहीं करती है। और इंडिया के रिटेलिएशन में यहाँ जो रह रहे हैं israel के एम्बेसडर, उन्होंने कहा है कि हमें बस इंडिया से मोरल सपोर्ट की ही ज़रूरत थी। सी israel खुद में बहुत सेल्फ सफिशिएंट है, उसके पास आजकल की बहुत ही हाईली टेक्नोलॉजीज के वेपन हैं, उनको मेन चाहिए मोरल सपोर्ट और डिप्लोमेसी। यहाँ पे यूएस, यूके सबके डिप्लोमेट्स लग गए हैं israel की डिप्लोमेसी को मेंटेन करने के लिए। आप समझ रहे होंगे कि israel के ऊपर छोटा सा हमला पूरी की पूरा जो वेस्टर्न रीजन है वो हरकत में आ चुका है। तो यहाँ पर देखिए सऊदी अरेबिया ने भी जो है वो कंडेम किया है इस हमले को। और देखिए सऊदी अरेबिया का बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, मिडिल ईस्ट की कंट्री है ये, ये israel को सपोर्ट कर रही है, कह रही है कि सीज फायर होना चाहिए दोनों ही जगह। साथ ही साथ देखिए यहाँ पर जॉर्डन का जो किंग है, जॉर्डन के किंग ने भी कहा है कि रीजन के अंदर तब तक स्टेबिलिटी नहीं होगी जब तक यहाँ पर पैलेस्टीनियन स्टेट इमर्ज होके नहीं आएगा। तो हमने जॉर्डन की लोकेशन देखी थी कि ये जो जॉर्डन है आपका, जॉर्डन भी आपका जो है ये पैलेस्टीन को सपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ पर इन्होंने भी कहा है कि ये पैलेस्टीनियन स्टेट जो है वो निकल के आना चाहिए। कौन-कौन सी ऐसी कंट्रीज हैं, यहाँ पे मैंने पूरा टेबल दिया हुआ है और इन्होंने क्या कहा है। देखिए ईरान ने तो सीधे-सीधे कहा है कि ये जो स्टेप लिया गया है hamas द्वारा अच्छा है, मतलब सही स्टेप है, लेकिन हमारा इसमें कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है, हमने कोई ट्रेनिंग नहीं प्रोवाइड कराई। इराक की स्टेटमेंट आप देखिए, इराक का यह कहना है कि अगर यूएसए ने israel को सपोर्ट करने की कोशिश की तो हम अमेरिकन इंटरेस्ट के ऊपर बॉम्ब, वो बॉम्बिंग भी कर सकते हैं और कई सारे ड्रोन से हमले भी कर सकते हैं। कतर ने कहा है कि पूरी की पूरी israel इस हमले के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि वो जिस तरीके से पैलेस्टीनियन का परसिक्यूशंस कर रही थी वो गलत था। अफगानिस्तान अगेन तालिबान, तालिबानी सपोर्ट स्टेट है, तो यहाँ पर आपको पता ही होगा कि पैलेस्टीन का ही सपोर्ट किया जाएगा। तो कुछ इस तरीके की चीजें हमें देखने को मिल रही हैं फिलहाल के समय में। अब देखिए आने वाले समय में अभी और भी सारे डेवलपमेंट होंगे, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म वॉर चलने वाली है और israel ने कहा है कि ये वॉर पूरे मिडिल ईस्ट की डेमोग्राफी को बदल के रख देगी।
भारत का क्या स्टैंड है? देखिए यहाँ पर आप भारत के अंदर अंदर अगर देखोगे तो जो ऑपोजिशन है वो फिलिस्तीनियन सपोर्ट में चली गई है और यहाँ पर कई सारे कंट्रोवर्शियल पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं कि हम क्यों, मतलब हम इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे बात हो रही है फ़लस्तीन की नहीं, पहले हम समझते हैं कि इसराइल फ़लस्तीन और hamas जो अभी की सिचुएशन है उसमें क्या डिफरेंस है, क्यों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इसराइल के समर्थन में अभी खड़ी है। अगर आप बात करोगे तो गांधी जी ने जब ये यूएन का प्लान आया था 47 में ही बहुत अपोज किया था कि रिलीजन के हिसाब से यहाँ पर देश को मत बांटो, यहाँ पर अरब्स के ऊपर जूस को थोपो मत, इस तरीके की स्टेटमेंट जो है गांधी जी ने दी थी। उस समय कई सारे यहाँ पर आ, क्या कहते हैं आ, ये भी कंट्रोवर्सी हुई थी कि गांधी जी ऐसा कैसे बोल सकते हैं। तो गांधी जी ने कहा कि देखो मेरे को सिंपथी है जूस के साथ, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, वो ठीक उसी तरीके से हैं जैसे अनटचेबल्स हैं भारत के अंदर, उनका उनके साथ बहुत ज्यादती की गई है, लेकिन धर्म के आधार पर अगर देश का बंटवारा होगा तो आगे चल के जो है ऐसे ही कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलेंगे। तो आप देख ही रहे हो प्रेजेंट की कंडीशन क्या चल रही है। तो इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी शुरू से रही है इसराइल और फ़लस्तीन को लेकर, हम यहाँ शुरू से देखेंगे तो शुरू से ही यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू ने बिल्कुल ही सपोर्ट नहीं किया इसराइल का और फ़लस्तीन का ही शुरू से सपोर्ट किया है। 1947 में भी जब इसराइल को इंडिपेंडेंस मिली तब भी जो है भारत ने इसराइल को एज अ नेशन रिकॉग्नाइज नहीं किया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। फिर आप देखोगे कि जब यूएन में एडमिशन के लिए इसराइल जाता है कि हमें यूएन में एक मेंबर का स्टेटस दो, उस समय भी जो इंडिया है वो अपोज करता है, यूएन में अगेंस्ट में वोटिंग करता है। फाइनली यहाँ पर 1915 17 सितंबर को इंडिया रिकॉग्नाइज करता है इसराइल को as an independent independent nation, और 53 के अंदर जो है इसराइल की कॉन्सुलेट ओपन होती है मुंबई में। लेकिन फिर भी दोनों देशों के बीच में यानी कि भारत और इसराइल के बीच में कोई भी डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप देखने को नहीं मिलती है। लेकिन देखिए जैसे जैसे साल आगे बढ़ते हैं हम देखते हैं कि इंडिया और इसराइल का जो रिलेशनशिप है वो बेहतर होता जाता है। कैसे? देखिए 2014 के बाद जब यहाँ पे भारत के अंदर right wing political government rule करना शुरू करती है यानी कि एनडीए, और आप देखोगे इसराइल के अंदर भी राइट विंग पॉलिटिकल जो पार्टी है वही रूल कर रही है, तो यहाँ पर एक थोड़ा फ्रेंडली अप्रोच हो गया। इवन जब इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जस्टिस में यहाँ पर gaza 2014 की जो क्राइसिस हुई थी उसके वॉर क्राइम के खिलाफ इसराइल के ऊपर आरोप लगाए जा रहे थे, तब भी इंडिया ने एब्सटेन कर दिया था वोटिंग में, यानी खिलाफत में वो भी वोटिंग नहीं की और समर्थन में भी वोटिंग नहीं की। और आप देखोगे 2017 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले ऐसे प्राइम मिनिस्टर बने भारत के जिन्होंने इसराइल का दौरा किया। अब आप इससे एक बात समझो, यहाँ पर हम Palestine की बात नहीं है, यहाँ पे बात है hamas की। तो इंडियन गवर्नमेंट हमेशा से ही पैलेस्टीन का सपोर्ट करती आई है और अभी हम एक बैलेंस्ड नॉन अलाइनमेंट अप्रोच लेके चल रहे हैं। हमारे israel के साथ भी अच्छे रिश्ते हैं, हमारे पैलेस्टीन के साथ भी। लेकिन ये जो अटैक है ये एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने किया है। जो hamas है वो कई सारे वर्ल्ड की कंट्रीज में एज अ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है रिकॉग्नाइज की जाती है। और आप देख रहे होंगे कि hamas जो है वो वॉर क्राइम्स कंडक्ट कर रहा है, हॉस्टेजेस को जो है मारना, आप कह लो कि बच्चों को बहुत बहुत बड़े लेवल पे यहाँ पे बच्चों का प्रोसिक्यूशन किया गया है hamas द्वारा। तो ये सारी चीजें जो है वो बहुत गलत है और इंडिया का जो इंस्टेंस है वो इसी के खिलाफ है और इसीलिए भारत सरकार जो है वो hamas के खिलाफ है। देखिए, तो हमें ये चीज क्लैरिटी में रखनी है कि पैलेस्टीन के जो हमारी इंडियन फॉरेन पॉलिसी है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से हम पैलेस्टीन को भी रिकॉग्नाइज करते हैं और israel को भी। अभी के मोमेंट पे हम israel के साथ इसलिए हैं क्योंकि hamas एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। तो यहाँ तक हमने पूरा टॉपिक डिस्कस किया। Now coming to last segment of our video. आज का क्वेश्चन है कि जो स्वेज कैनल है उसके ऊपर कौन सी कंट्री का कंट्रोल है। तो यहाँ पे इजिप्ट, सऊदी अरेबिया, israel और जॉर्डन। आप सबको आंसर करना है, कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए और साथ ही साथ बताइए israel palestine के जो ये कंडीशंस हैं उस पे आपका क्या सोचना है। आप पैलेस्टीन को एक इंडिपेंडेंट नेशन की तरह देखते हो, अगर बनाया जा सकता है तो उसके पीछे क्या-क्या यहाँ पे प्रावधान होंगे जिसके तरीके से हम देखेंगे कि पैलेस्टीन स्टेट को जो है एक इंडिपेंडेंट स्टेट का दर्जा दिया जाए, और अगर नहीं तो आने वाले समय में israel और पैलेस्टीन के बीच में कैसे ये सिचुएशन जो है वो डी एस्केलेट की जा सकेंगी, और ऐसे hamas जैसे जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो किन्हीं ऐसी दो देशों के बीच के कॉन्फ्लिक्ट का फायदा ना उठाएँ। तो आप सभी अपने व्यू पॉइंट्स जो है कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिए। That's all for today, till then take care.